आइए जानते हैं मिथुन राशि वालों के बारे में 2022 नवंबर का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो जितने भी जातक मिथुन राशि के या अन्य राशि के भी मेरे साथ जुड़े हैं और ये एपिसोड देख रहे हैं, उन सभी को तो ये पहले से पता ही है। बाकी जो नए नए लोग, नए नए प्यारे प्यारे व्यूअर्स मेरे साथ जुड़े हैं, मैं उन सभी को विदित करा देना चाहती हूँ कि हम जो राशिफल लेते हैं सनातन धर्म के हिसाब से, चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। कृपया इन्हें सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आपकी जन्म पत्रिका में जो आपकी राशि निकल कर आती है उसी को कहते हैं चंद्र राशि। चंद्रमा मन का कारक होता है और मन से ही स्वभाव निर्धारित होता है, इसीलिए सनातन धर्म चंद्र राशि को अधिक महत्व प्रदान करता है। तो आइए जानते हैं जिनकी चंद्र राशि मिथुन है उनका ये महीना किस प्रकार व्यतीत होता है। तो हम देखते हैं अकस्मात गुड न्यूज का योग बना हुआ है। अकस्मात एक ऐसी खबर आपके दरवाजे पे खटखटाएगी जिससे आप बहुत आह्लादित हो जाएंगे। खास करके फाइनेंस के मामले में आपको कोई बहुत बड़ा लाभ होता नजर आता है। झटके से कहीं से कोई भी खबर आ जाएगी, बिल्कुल जो आपको उम्मीद ही नहीं होगी कि इस प्रकार की खबर मुझे आ सकती है। एकदम से प्रमोशन, एकदम से कहीं अगर धन फंसा हुआ था तो उसका वापस मिल जाना, एकदम से अगर किसी को बहुत पूर्व कर्जा दिया था तो उस कर्जा का चुक जाना, आपको वो धनराशि वापस आ जाना, या कहीं से अकस्मात आपको खबर मिलने की आपको इतने पैसों का लाभ हो गया है, इस प्रकार की कुछ योग बने हुए हैं। अगर आपके घर में कोई परेशानी चल रही थी उसका अंत होगा। आप अपने बच्चों की शादी की चिंता कर रहे थे तो उस शादी की चिंता का अंत होगा, शादी फिक्स होगी और हो सकता है वस्तुतः इस महीने विवाह हो भी जाए। तो बहुत ही शुभ समय मिथुन राशि वालों के लिए हम देखते हैं। इसमें बस एक ही चीज कहना चाहूंगी, अगर हो सके तो काले घोड़े अगर कहीं मिल जाए तो उन्हें काले चने जो होते हैं उबालकर उसको खिला दीजिएगा, तो अति आशीष आपके शीश पे बरसेगा। हो सके तो हयग्रीव अवतार की कथा का पठन पाठन करके अपने प्रभु को अर्पित कीजिएगा निष्काम, बिना कुछ मांगे, तो आप देखेंगे आपके जीवन में किस प्रकार से उन्नति आती है। और जिस प्रकार घोड़े का वेग होता है अति श्रेष्ठ और तीव्र, उसी प्रकार जीवन अति तीव्र गति से आगे बढ़ेगा और आप सक्सेस की तरफ जाएंगे। जॉब क्षेत्र में एकदम से प्रमोशन और धन लाभ के योग बने हुए हैं, इंक्रीमेंट हो सकता है, सैलरी बढ़ सकती है। बिजनेस में अकस्मात नई नई डील्स और अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी। ये भी हो सकता है कि कार्य की वजह से बिजनेस और जॉब वाले लोगों को प्रदेश में आना जाना पड़े या घूमने के लिए भी आप जा सकते हैं। ये भी हो सकता है कि इंटरसिटी आपकी ट्रैवलिंग काफी हो कार्य क्षेत्र को लेके, और घूमने फिरने का भी अदरवाइज फैमिली के साथ योग बना हुआ है। हो सकता है किसी ट्रिप पे बाहर चले जाएं आप सब लोग मिलके नवंबर के महीने में। तो इस प्रकार के कुछ योग बने हुए हैं, इन्हें आप रिलिश कीजिएगा, एंजॉय कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए हायर स्टडीज के लिए अप्रोच करना चाहते हैं, किसी ने अप्लाई किया है तो क्लियर होने के पूरे चांसेस, अगर विदेश में अप्लाई किया है तो क्लियर होने के पूरे पूरे चांसेस है। जो मिथुन राशि के लोग हैं वो पहले से ही सेलिब्रेशन मोड में आ सकते हैं, परंतु इतना स्मरण रखें, अपने प्रभु को धन्यवाद करना न भूलें। सुबह उठते ही प्रभु का नाम और सोने से पहले मुख पे प्रभु का नाम, ऐसी आदत अपने जीवन में जो डाल लेगा वो कभी भी हारेगा नहीं।
सुबह उठते ही जिसके मुंह से ओम नमः शिवाय, राम कृष्ण हरि ऐसे नाम निकलते हैं, और सोते वक्त आप जो उनको स्मरण करके सोते हैं, अगर ये जीवन में एक आदत पक्की कर ली तो नाना प्रकार की विपदाओं से ऐसे ही पार हो जाते हैं आप। ठीक है, तो अपने कृष्ण की आराधना बढ़ा दीजिए। काला रंग विशेष करके इस महीने आपके लिए बड़ा ही लकी साबित होगा। तो लकी कलर पहले ही बता देती हूँ, येलो और ब्लैक, ये आपके लिए बड़े सुखदाई होंगे, इनका इस्तेमाल कीजिए। काले रंग के वस्त्र प्रभु को अर्पित करके पहन सकते हैं। आप चाहे तो शनिदेव को चोला चढ़ा सकते हैं काले रंग का। पीले रंग के वस्त्र चढ़ा दीजिए कृष्ण जी को। पीले रंग के वस्त्र आप प्रभु महादेव को भी चढ़ा सकते हैं। माता रानी को पीले रंग की साड़ी और गहने चढ़ा सकते हैं। बहुत ही उत्तम योग बना हुआ है। अब आइए जानते हैं रिश्तों के बारे में। तो रिश्ते बहुत अच्छे रहेंगे, घूमने फिरने का योग ज्यादा बना हुआ है, एंजॉयमेंट का योग ज्यादा बना हुआ है, मस्ती करने का योग ज्यादा बना हुआ है, तो उसे रेलिश करें। छोटा मोटा क्रोध कभी अगर शीश पे भारी हो जाए तो इतना स्मरण उस समय रखना है, थोड़ा सा क्रोध का योग है कि क्रोध को हमेशा जिस वक्त आ रहा है उस वक्त नहीं करना, आधे घंटे चालीस मिनट बाद देखेंगे, तब तक वो वेग थोड़ा सा शांत हो जाता है, होश आ जाता है हमको, थोड़ा सा कंट्रोल कर लेंगे, ठीक हो जाएगा। ऐसे रिश्तों में कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही, चाहे वो मैरिड कपल्स हो या अनमैरिड कपल्स हो या फ्रेंड्स हो, भाई बहन हो, माता पिता के साथ रिलेशन हो, सब उचित व्यतीत होते नजर आते हैं। अब हम आ जाते हैं हेल्थ की तरफ। तो हेल्थ बिल्कुल बढ़िया नजर आती है, एक्टिव ज्यादा रहेंगे तो पानी का इंटेक अच्छा रखिए, वैसे हेल्थ आपकी बिल्कुल सही है। तो इन सभी बातों का प्रयोग करें और ये महीना जो ऑलरेडी इतना सुखद है, प्रभु आशीर्वाद से और सुंदर व्यतीत हो, ऐसी ही मेरी आशा है। धन्यवाद।